So Hello Everyone, कैसे हैं? आप सभी उमीद करते हूं कि आप सभी बहुत ही आच्छे होंगे Friends, आज का हमारा टॉपिक है बहु बिकल्पी प्रेशन आज के हमारे इस वीडियो में हम समाज शास्त्र के कुछ बहुत ही महत्तोपोर्ण बहु बिकल्पी प्रेशन के विशे में जानेंगे वीडियो में बताएगा ये प्रेशन बहुत ही इंपोर्टन है ये अक्सर समाज शास्त्र के कोशिन पेपर में पूछे जाते हैं तो इसलिए आप सब वीडियो को पूरा एंड तक वाच करिएगा बिल्कुल भी इसकिप मत करिएगा फ्रेंट चले बिना किसी देरी के बढ़ते हैं वीडियो के और जानते हैं बहु बिकल्पी प्रेशनों के विशे में हमारा पहला प्रेशन यहाँ है कि जब एक वर्ग पूर्णता अनुमान शिक्ता पर आधारित होता है तो उसे हम जाती कहते हैं यहाँ कथन किसने कहा है आपके आप्शन्स हैं आप्शन नमबर वन मजुमदार एवं मदान का आप्शन नमबर टू कूले का आप्शन नमबर थ्री मूरे का आप्शन नमबर फोर श्री निवास का तो इसका correct answer होगा option number two कूले का जब एक वर्ग पूर्णता अनुवांशिक्ता पर आधारित होता है तो उसे हम जाती कहते हैं यहां कथन कूले ने कहा है हमारा दूसरा प्रशन यहां है कि भारतिय समाज तथा समाजिक संस्थाय नामक पुस्तक किसने लिखी है इसके लेखक का नाम क्या है आपके options है option number one डॉक्टर आर एन सकसेना option number two डॉक्टर दूबे option number three मजुमदार एवं मदान option number four एरावती करवे तो इसका सही answer होगा option number one डॉक्टर आर एन सकसेना भारतिय समाज तथा समाजिक संस्थाय नामक पुस्तक के लेखक का नाम डॉक्टर आर एन सकसेना है हमारा तीसरा प्रशन यहा है कि निमनलिखित मैंसे किसने जाती को एक विस्तरित नातेदारी समूह माना है आपके options है option number one एरावती करवे option number two मजुमदार option number three डॉक्टर दूबे option number four श्रीनिवास्तर इसका correct answer होगा option number one एरावती करवे एरावती करवे ने जाती को एक विस्तरित नातेदारी समूह माना है हमारा अगला प्रशन यहा है कि डॉक्टर घूरिये ने जाती की कितनी विशेस्ताओं का उल्ले किया है आपके options है option number one चह, option number two चार, option number three तेन, option number four पाच तो इसका correct answer होगा option number one चह, डॉक्टर घूरिये ने जाती की छे विशेस्ताओं का उल्ले किया है हमारा अगला प्रशन यहा है कि निम्न में से कौन सा जाती का कारे है आपके options है, option number one संस्कृति की रक्षा, option number two विवसाय का निर्धारन, option number three मानसिक सुरक्षा, option number four यह सभी तो इसका correct answer होगा, option number four यह सभी, यह सभी जाती के कारे हैं हमारा अगला प्रशन यहा है कि जाती के कारण भारत में एक बहु समाज स्थिर रह पाए यहा कथन किसका है, आपके options है, option number one इरावती करवे का, option number two हटन का, option number three फारनिवाल का, option number four रिजले का तो इसका correct answer होगा, option number three फारनिवाल का, जाती के कारण भारत में एक बहु समाज स्थिर रह पाए हैं, यह कथन फारनिवाल का है हमारा अगला प्रशन यहा है कि जाती की उत्पत्ती का उलेख किस वेद के पुरुष सुक्त में किया गया है आपके options हैं, option number one रिगवेद, option number two सामवेद, option number three यजुरवेद, option number four अथरववेद तो इसका correct answer होका option number one रिगवेद, जाती की उत्पत्ती का उलेख रिगवेद के पुरुष सुक्त में किया गया है हमारा अगला प्रशन यहा है कि जिस विवस्था में जातिया परस पर एक दूसरे की सेवा करती हैं, उस प्रिथा को क्या कहते हैं आपके option से option number one जजमानी प्रिथा, option number two जातिय बंधन, option number three परस पर एक सिध्धान, option number four संस्कृती करन तो इसका correct answer होका जजमानी जिस विवस्था में जातिया परस पर एक दूसरे की सेवा करती हैं, उस प्रिथा को जजमानी प्रिथा कहा जाता है हमारा अगला प्रेशन यहाँ है कि मनुशी एक समाजिक प्राड़ी है, परंतु अधिक इसपस्टता वह एक वर्ग प्राड़ी है, यहाँ कथन किसका है आपके options है, option number one माक्स का, option number two अरस्तू का, option number three लेनिन का, option number four स्टैलिन का तो इसका correct answer होगा, option number one माक्स का, मनुशी एक समाजिक प्राड़ी है परंतु अधिक इसपस्टता वह एक वर्ग प्राड़ी है, यहाँ कथन माक्स ने कहा है हमारा अगला प्राशन यहाँ है कि, निम्न मेंसे कौन सा कारक जाती प्रिथा में परिवर्थन के लिए उत्तरदाई नहीं है आपके options हैं, option number one प्रजातंत्र, option number two इस्त्री सिक्षा में व्रध्धी, option number three स्वतंत्र आंदोलन, option number four मानव का चंद्रमा पर पहुचना तो इसका correct answer होगा option number 4 मानव का चंद्रमा पर पहुशना इन सभी में मानव का चंद्रमा पर पहुशना यह कारक जाती प्रिथा में परिवर्तन के लिए उत्तरदाई नहीं है हमारा अगला प्रशन यहाँ है कि व्यवसाय और केवल व्यवसाय ही जाती प्रिथा की उत्तरदाई है यह मत किसका है आपके options है option number 1 नेस फिल्ड का option number 2 रिजले का option number 3 मैक्स वेबर का option number 4 माक्स का तो इसका correct answer होगा option number 1 नेस फिल्ड का व्यवसाय और केवल व्यवसाय ही जाती प्रिथा की उत्तरदाई नहीं है यह मत नेस फिल्ड का है हमारा अगला प्रशन यहा है कि परंपरात्मक सिध्धान्त के अनुसार जाती की उत्तरदाई किस से मानी गई है आपके options है option number 1 वर्ण से option number 2 ब्रह्म से option number 3 व्यवसाय के कारण option number 4 धर्म के कारण तो इसका correct answer होगा option number 2 ब्रह्म से परंपरात्मक सिध्धान्त के अनुसार जाती की उत्तरदाई ब्रह्म से मानी गई है ये थी जानकारी कुछ बहु विकल्ब प्रशनों के विशे में उमईद करते हूं कि वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी वीडियो में दी गई जानकारी कैसी लगी comment करके जरूर बताएं वीडियो अगर पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर शेयर जरूर करें चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें और साथी साथ बेल आइकन को जरूर दबाएं जिससे की आपको मेरी लेटेस्ट वीडियो की अपडेट मिल सके तो फ्रेंट्स आज की वीडियो बस इतना ही मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ